जय सिया राम दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सभी मेन बोर्ड ipo के करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में और इन सभी ipo में अभी तक कितना सब्सक्रिप्शन हुआ है ये भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए अब अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो अगर हम सबसे पहले sagility india ipo की बात करते हैं तो इस ipo में अगर सब्सक्रिप्शन देखें तो अभी तक इस ipo में लगभग पॉइंट फाइव गुना ही यह ipo सब्सक्राइब हुआ है। तो एक गुना भी यह ipo अभी तक नहीं भरा है और इस ipo को अप्लाई करने का आज लास्ट दिन है। तो अगर हम इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करते हैं तो इसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है वो आज की डेट में लगभग पॉइंट फाइव रुपये के आसपास चल रहा है। तो लगभग डेढ़ परसेंट का इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम आज की डेट में चल रहा है। तो आप टोटली इस ipo को अवॉइड कर सकते हैं, कोई रिस्क ना लें। ये ipo अभी तक एक गुना भी नहीं भरा है, क्योंकि आप अप्लाई भी करते हैं तो आपको इसमें अलॉटमेंट के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे और हो सकता है कि ये ipo हमें डिस्काउंट पे लिस्ट होता हुआ नजर आ जाए। इसके बाद अगर हम ACME solar holding ipo के सब्सक्रिप्शन की बात करते हैं तो इस ipo को अप्लाई करने का आज दूसरा दिन है। कल आठ नवंबर के दिन ये ipo क्लोज हो जाएगा और अभी तक इसमें पॉइंट फोर टू गुना का ही सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है। वहीं अगर हम इसका current grey market premium check करते हैं तो आज की डेट में इसका जो करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है वो लगभग पाँच रुपये के आसपास चल रहा है। दो सौ नवासी रुपये का इसका इशू प्राइस है, उस पर पाँच रुपये का ग्रे मार्केट प्रीमियम यानी कि वन पॉइंट सेवन परसेंट का इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है। तो बिल्कुल ना के बराबर ही इस ipo का भी ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है। के बाद अगर हम swiggy ipo की बात करते हैं तो इस ipo का हाल तो उन दोनों ही ipo से भी बुरा चल रहा है। इसमें अभी तक लगभग पॉइंट वन टू गुना का सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है। इस ipo को भी अप्लाई करने का आज दूसरा दिन है और कल के दिन यह ipo हमारा क्लोज हो जाएगा। तो इन तीनों ही ipo जो अभी ओपन हो चुके हैं, जिन ACME solar holding, Sagility India limited और स्विगी, इन तीनों ही ipo में अभी कोई इतना खास सब्सक्रिप्शन स्टेटस देखने को नहीं मिल रहा है। वहीं अगर हम swiggy ipo के ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करते हैं तो आज के दिन swiggy ipo का जो ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है वो लगभग साढ़े नौ रुपये के आसपास चल रहा है, जो कि टोटल लगभग देखें तो वो ढाई परसेंट के ही आसपास अभी फ़िलहाल चल रहा है। तो तीनों ही ipo का ग्रे मार्केट प्रीमियम एक या दो परसेंट के आसपास ही चल रहा है। तो हो सकता है तो आप टोटली इन तीनों ipo को अवॉइड कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इन तीनों ipo को अप्लाई करें, आप अपना पैसा सेव करके रख सकते हैं। आने वाले टाइम में और भी काफ़ी अच्छे ipo आने वाले हैं, आप अपनी इन्वेस्टमेंट को वहाँ पे कर सकते हैं। अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो आप अपना रिस्क मैनेजमेंट करके उसके अकॉर्डिंग अपना डिसीजन ले सकते हैं। वहीं अगर हम इसके बाद Niva Bupa health insurance IPO के ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो इसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो आज भी जीरो पे ही चल रहा है। इसका ipo भी हमारा आज से ओपन हो चुका है और यह ipo हमारा ग्यारह नवंबर के दिन क्लोज हो जाएगा। तो ipo की भी ग्रे मार्केट प्रीमियम में कोई ज़्यादा डिमांड नहीं चल रही है। तो इन तीनों चारों ipo को अप्लाई करने से पहले आप पहले उनके फंडामेंटल एनालिसिस कीजिए। उन पर भी मैंने सेपरेटली हर एक ipo पे वीडियो बनाई हुई है, आप मेरे चैनल पे जाके उनको देख सकते हैं। और फिर आप उनका करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम भी ज़रूर चेक करें अप्लाई करने से पहले। फिर अपना रिस्क रिवार्ड देख के आप उसके अकॉर्डिंग अप्लाई कर सकते हैं या इनको अवॉइड भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।